तो ये हमने डाल दिया है अभी अनार। अब हम अनार का जूस बनाएंगे, देखते हैं कि इसमें कैसा बनता है। तो सबसे पहले बड़ा वाला, हाँ हाँ हाँ, ये इसमें स्मूथ लग रहा है बनाने में भाई साहब। सो गाइस, आज है हमारे पास दो juicer, एक है निन्यानवे रुपये का और दूसरा है दो सौ निन्यानवे का। और इन दोनों को टेस्ट करने के लिए हमने लाया है ढेर सारा फ्रूट्स। दोस्तों हमने लिया है एक पाइनएप्पल, वाटरमेलन भी हमारे पास है, दो संतरे भी हमने ले आए हैं, दो सेब भी है, और दोस्तों हमारे पास एक खरबूज भी है और एक अनार भी है। और दोस्तों juicer को ज्यादा मेहनत नहीं होगा इसलिए हमने अंगूर भी ले आया है। तो दोस्तों देखते हैं कि कौन कौन सा फ्रूट का जूस निकलता है और किसका नहीं निकल पाता और कैसा निकलता है, सब कुछ हम यहाँ देखने वाले हैं। तो गाइस सारे फ्रूट्स को हमने ले लिया। यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारे पास यहाँ पे अनार है, यहाँ पे अंगूर है, यहाँ पे तरबूज है, खरबूज है, अनानास है, सेब है और संतरा है यहाँ पे। तो सभी का जो अभी हम लोग जूस निकालने वाले हैं, एक बार इसमें ट्राई करेंगे, उसके बाद इसमें ट्राई करेंगे। ये छोटा वाला है और ये हमारा बड़ा वाला है। तो चलिए सबसे पहले जो शुरुआत करते हैं, शुरुआत किससे किया जाए निगम, थोड़ा सा बताओ तुम किससे करना चाहिए जो बेस्ट होगा।
बड़े वाले सही है।
बड़े वाले से करें कि छोटे वाले से करें, या किससे करें? फल बताओ, फल कौन सा?
अंगूर।
अंगूर। तो चलो हम अंगूर से करते हैं, ठीक है। ये है, यहाँ पे बस ऐसे खोल देना है और इसको जो है यहाँ पे डालना है। यहाँ पे देख सकते हैं अगर बात करें छोटे बड़े वाले में, तो बड़ा वाला में जो ग्लास है अच्छा खासा दिया हुआ बड़ा वाला, और यहाँ पे देख सकते हैं ये इतना छोटा और बड़ा यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। तो ये छोटे वाले का है और ये बड़े वाले का है। तो चलिए अब जो है ऊपर से इसको इस टाइप से यहाँ पे दबाना है और इसको घुमाना है। कॉल आ रहा है भाई साहब, चलिए इसको घुमा करके देखते हैं। ये क्या बकवास है गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये पूरा खुल गया है, ठीक है। तो इसको फिर से लगाते हैं, यहाँ पे अभी और डाल दिए हम लोग, ये लीजिए। अब जा कर के जो है इसको फिर से चलाना होगा, इसको पकड़ना होगा सबसे पहले तो। अरे यार यहाँ पकड़ें कि इधर पकड़ें, तो दो लोगों का लगता है काम यहाँ पे लगेगा। तो जूस हमारा गिर रहा है, वाह जूस तो हमारा गिर रहा है भाई साहब, हो गया।
फिर से खोल रहा
फिर से खुल रहा है? नहीं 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 खुलेगा।
नीचे से।
ये देखो इसका वेस्ट मटेरियल निकल रहा है, लेकिन इसमें क्या ही वेस्ट होगा।
है ना। ये देखिए यहाँ पे हमारा जो है वो जूस निकल चुका है, अंगूर का जूस। ये देख सकते हैं अंगूर का जूस यहाँ पे ये निकल गया है। अब हम छोटे वाले में ट्राई करते हैं कि छोटे वाले में कैसा होता है। छोटा वाला तो और ही, जैसे देखो ये थोड़ा सा स्टडी तो लग रहा है, सब कुछ ठीक है ना, लेकिन पता नहीं खुल कैसे जाता है, ठीक है। पहले भी ये आ रहा था समस्या, ठीक है। अब चलिए छोटे वाले में अंगूर डाल देते हैं हम, अब देखते हैं छोटे वाले में कैसा होता है। ये भी खुल गया, चलो बस इसी का इंतज़ार कर रहे थे कि खुलता है कि नहीं खुलता है, ठीक है। तो ये भी खुल गया है। तो गाइस देख सकते हैं छोटा वाला जो juicer है इससे भी हमारा निकल चुका है। तो चलिए इसको चेस करते हैं हम और निगम। बड़ा वाला मैं पीता हूँ, छोटा वाला निगम को देते हैं और टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा है। ले भाई, आह खट्टा खट्टा ना, हल्का सा इसमें नमक होता तो बहुत मस्त लगता, वैसे मज़ा आया है ना। सो गाइस अब हम लोग अनानास टेस्ट करने वाले हैं, देखते हैं कैसा होता है। तो ये हमने अनानास को काट दिया है, पाइनएप्पल, ठीक है। तो ये हम लोग यहाँ पे दो डाल देते हैं, ठीक है। और ये तो टाइट हो गया, हम्म, ये तो जा नहीं रहा। निगम यहाँ पे ऐसे दबा, हाँ ऐसा ना ये टूट जाए। <laughs> अब सही से काम कर रहा है क्योंकि टाइट हो गया हल्का, तो अब सही काम कर रहा है। अब दोस्तों हम लोग छोटे में ट्राई करते देखते हैं कैसा होता है इसमें, ठीक है। तो चलिए छोटे में भी हम डाल लेते हैं। ये है अनानास हमारा, इसमें छोटा छोटा करके डालना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं। चलो ऊपर से ये हल्का सा दबाओ, यहाँ पे देखिए यही चीज़ ना खुल जाता है। हाँ इसमें भी अभी अब टाइट हो गया ठीक से। अब देखते हैं खाली ऊपर से रख करके देखते हैं। ओ जी हाँ, ये हुआ ना बात। अभी एकदम सही, पकड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ा दो लोगों को। अब फिर से इसको डालते हैं।
छोटा वाला juice लेकिन अच्छा निकल रहा है ना,
हम्म।
इसमें स्क्वीज जो है ना अच्छा हो रहा है। ये है बड़ा वाला, ये है छोटा वाला। वैसे थोड़ा कम निकला है इसमें, वैसे भी हम ज़्यादा डाल रहे हैं। तो चलो अब इसको ट्राई करते हैं, देखते हैं कैसा है। वो भी बिना नमक का ट्राई कर रहे हैं। अच्छा है। सो गाइस लाइट कट गया है हमारा। सो गाइस लाइट अभी हमारा कट गया है और अभी जो हम लोग है इमरजेंसी लाइट जो है जला करके काम कर रहे हैं, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है, ठीक है। अब चलिए हम लोग जो है तरबूज का juice निकालते हैं। तो तरबूज को,
नहीं तरबूज अभी नहीं करते।
तरबूज नहीं करते, तर एप्पल, चलो ठीक है भाई साहब।
एप्पल।
तो अभी हमने सेब को ले लिया है और बड़े वाले में हम ये कर रहे हैं, तो कट करना पड़ेगा। हम्म हम्म बड़ा डल गया। तो ये चीज़ है इसमें दिक्कत, आ, टूट ना जाए, जय बजरंगबली। हाँ तो ये हो गया। अब इसको जो है दो करना पड़ेगा, तो सिंगल में हो नहीं रहा,
पावर तो मस्त वाला लगाना पड़ रहा होगा।
पावर अच्छा खासा लगाना पड़ रहा है। ये तो juice यहाँ पे निकल गया। अब छोटे वाले में हम juice बनाते हैं। छोटे वाले में
और छोटा करना
नहीं, इतना एक चल जाएगा। ये मज़ा आता है, छोटा वाला चलाने में मज़ा आता है।
ये भी कहाँ
अरे भाई साहब हिलता बहुत ज़्यादा है, कट नहीं रहा,
बोले नहीं छोटा छोटा करना होगा उसको।
कट गया। हम्म एक तो पार हो गया। वैसे मेहनत काफ़ी लग रहा है। आह, तो चलिए फिर से इसको ट्राई करते हैं। लो निगम, टेस्ट करो एप्पल juice. और ये हमारा एप्पल juice.
हैप्पी सा लग रहा है,
हम्म।
अच्छा था, मस्त, मज़ा ही आ जा रहा भाई। तो अभी हम लोग अनार डाल रहे हैं। अब अनार होगा या नहीं होगा हमें नहीं पता, ठीक है। तो आधा से ज़्यादा इसमें डालते हैं और बाकी बचा हुआ इसमें डालते हैं। तो ये हमने डाल दिया है अभी अनार। अब हम अनार का juice बनाएंगे, देखते हैं कि इसमें कैसा बनता है। तो सबसे पहले बड़ा वाला, हाँ हाँ हाँ, इसमें स्मूथ लग रहा है बनाने में भाई साहब। ये भी हमारा अनार juice बन रहा है। अब हल्का मेहनत लगा है। ओम नमः शिवाय। कसम से इतना मेहनत बाहर कहीं जाके करेंगे, बहुत पैसा कमाएंगे। हुए तो हाँ, अब जा कर के फ्री हो गया, यानी कि juice निकल गया। अब इसका निकालते हैं। शुरू में तो बड़ा, शुरू में आराम लगता है, मेरा तो juice निकल गया, देख सकते हैं।
इससे पहले आपका ना निकल जाए।
शुरू में आराम लगता है, उस पर जब अंदर जाता है टाइट लग रहा है, अभी टाइट लगना शुरू हो गया। हाँ, लेकिन अब डब्बा नहीं खुल रहा है, ये वाला जो था ना ये खुल नहीं रहा है। पहले पकड़ना जो पड़ रहा था वो नहीं, क्योंकि सही से हम लोग लगाए नहीं थे, ठीक है, तो हम लोग की गलती थी। तो चलिए juice निकला जाए। हाँ, लेकिन मेहनत बहुत लग रहा है। हमारा अनार का juice यहाँ निकल चुका है, इसमें से छोटे वाले से भी निकल गया और बड़े वाले से भी निकल गया। तो चलिए अब इसको टेस्ट करते हैं। एकदम परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत मस्त है। और वैसे भी इसमें हुआ ही क्या है, सब तो अच्छा ही लगेगा ना। तो घर में आराम से juice बनाइए और पीजिए, क्योंकि अभी हम लोग इतना सारा कुछ ट्राई कर चुके हैं जो कि इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है और एफर्ट लगता है। तो ये टूट भी सकता था लेकिन टूटा नहीं, तो इतना जो ड्यूरेबल है ये चीज़, ठीक है। तो ये चीज़ अगर आप परचेज़ करना चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाता है। ये आपको 100 से 150 रुपये में देखने को मिल जाएगा और ये आपको 300 से 400 में देखने को मिल जाएगा आराम से, ठीक है। और ये शॉप्सी में आपको देखने को मिलेगा या फ्लिपकार्ट वगैरह में, शॉप्सी में ज़्यादा ऑफर रहता है, ठीक है। तो मैं शॉप्सी का लिंक दे दूंगा, जा करके उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और जो है आसानी से वहाँ से फिर ऑर्डर वगैरह कर सकते हैं।
आह, अब बताओ नहीं हम किस चीज़ का जूस पियोगे तुम?
इसमें तो डबल हमको लग रहा था।
अरे डबल तो लगेगा ना, हल्का सा इसका भी तो निकलता है। बताओ, दुकान खोलने वाले हैं कल हम। हाँ पसीना।
इसका कीजिए वाटरमेलन का।
वाटरमेलन, वाटरमेलन या मस्क मेलन?
नहीं नहीं पहले वाटरमेलन।
पहले वाटरमेलन। और ये
उसमें मेहनत लगेगा।
इसमें मेहनत लगेगा, ठीक है।
हाँ।
तो गाइस सस्ता वाला काम कर लेते हैं अभी हम लोग। अभी हम लोग जो है तरबूज का बनाते हैं। ओहो, अभी हमारा जूस सब गिर जाता। तो देख सकते हैं
उसमें भी भरा हुआ है।
अभी भरा हुआ है, हल्का सा बूंद बूंद गिर रहा है, लेकिन देखिए ये हमारा जो जूस है यहाँ पे निकल चुका है। तो चलिए अभी इसको भी ट्राई करते हैं। ये लो भाई, ये भी हम लोग जो है संतरे का जूस पीने वाले हैं दोस्तों। मेहनत जो है ना रंग ला रही है हमारी। मेरे ख्याल से इसका भी वो इजी हो जाएगा, देखते हैं। हल्का से इसको दूर करते हैं। जी हाँ, चला गया। देखिए अभी संतरा वाला और साथ में हमारा ये वाटरमेलन निकल रहा है एक साथ, ये देख सकते हैं, वाह। सो गाइस ये दोनों juicer का जो है हमने इस्तेमाल किया अच्छे से और दोनों से जूस बनाया, दोनों से हमने पिया है जूस को और जो है एकदम परफेक्ट हुआ है, ठीक है। कोई ऐसा दिक्कत यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। हल्का सा ज़्यादा मेहनत आपको यहाँ पे करना पड़ता है। तो जो ये वाला है ये शुरुआत में खुल रहा था, ठीक है। तो ये जब हमने टाइट किया, अच्छे से लगाया, तो फिर दिक्कत यहाँ पे नहीं हुआ, नहीं खुला। सिंगल हैंड से, मतलब सिंगल पर्सन वो जो है काम कर सकते थे। एक हाथ आपको यहाँ दबाना है और दूसरा हाथ से घुमाना है। हाँ, ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट हो रहा था, जिसके कारण ना यही जो हम हमारा juicer है वही चीज़ घूम जा रहा था, तो ये चीज़ दिक्कत हुआ। छोटे वाला बात करें, बड़ा वाला दोनों सेम काम करता है। इसमें आपको कम जगह मिलता है और इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है। इसका प्राइस भी कम है, आपको ये सौ डेढ़ सौ मिल जाएगा देखने को मिलेगा, और ये वाला जो है आपको तीन सौ चार सौ में आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ भाई, काम बहुत अच्छा करता है, सब कुछ मेरे को सही लगा। और हाँ, रिकॉर्डिंग जो है वो पूरा नहीं हो पाया है, क्योंकि जो है उनतीस मिनट का ही रिकॉर्डिंग हमारे कैमरे में होता है, उसके बाद का जो है स्टॉप हो जाता है। तो इस चीज़ के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। और बाकी हमने सारा कुछ ट्राई किया है, ठीक है, हर चीज़ का ट्राई किया है। और लाइट भी बीच में कट गया था, अभी लाइट आया कितने देर बाद, ठीक है, तो हल्का सा यहाँ पे दिक्कत है। तो इस चीज़ के लिए हल्का सपोर्ट कीजिए और इसके लिए सॉरी भी रहेगा। तो चैनल को <laughs> बाद में इन्वर्टर ले लेकर पैसा वैसा आ जाएगा तो फिर ऐसा दिक्कत नहीं होगा, ठीक है।
ताकि बाद में इन्वर्टर ले
और कैमरा भी अच्छा वाला ले लेंगे जिसमें कि रिकॉर्डिंग ज़्यादा लंबे समय तक होता है, क्योंकि ये सब जो छोटे मोटे कैमरा होते हैं ना, इसमें भाई कम ही रिकॉर्डिंग देता है, क्योंकि उसमें फिर प्राइस वगैरह भी थोड़ा सा आपको बाद में समझा दूंगा, ये सब ये टॉपिक नहीं है, ठीक है। बाकी अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो परचेज कर सकते हैं, बहुत ही मस्त है, मेरे को तो अच्छा लगा, फ़न करने के लिए सही चीज़ है। घर में आप आपने देखा कि मैंने सारा कुछ का आ, संतरे वगैरह का बना लिया, जो कि अच्छा खासा ये होता है। हमने अनार का बना लिया जो, जो कि वो बहुत टाइट होता है, मेरे को लग रहा था कभी कभी टूट जाएगा, लेकिन टूटा नहीं, ठीक है। तो परचेज़ कर सकते हैं, आपको मैं लिंक दे दूँगा शॉपसी का, और शॉपसी में जा कर के जो आप वहाँ पे बहुत सारे चीज़ परचेज़ कर सकते हैं, आपको एक रुपया तक का भी वहाँ चीज़ मिल जाता है, बहुत अच्छा अच्छा डील वहाँ पे आता है, ठीक है। तो जाकर के परचेज जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। चलिए बाय बाय।